हाई फेंद इस आसीम फ्रम केंपस लॉचेंटर फाक्लिटी फ्लॉफ देली तोड़ी डिसकस लेना केस अध्मिस्टर्टिव लॉवीची मैंसे इन आवा केस मैड केस का नाम है स्री रामा सुगर इंडॉस्ट्री लिम्टेड वसे श्टेट अधर प्रदेश यह 1974 का केस है और इस केस के फैक्ट इशू अजज्जमिंट प्रदेश केस में सी रामा सुगर इंडॉस्ट्री लिमिटेट गौर्मिंट से रिक्वेस्ट करती है कि गौर्मिंट उससे आंद्परदेश सुगर के इन रिगुलेशन अफ सप्लाई एंड पर्चेस एकट q2 का ताहत टैक्स में चूट दे इस Act का Section 21 clause 3 Government के administrative authority को ये power देता है कि वो किसी नए factory को तीन साल के लिए tax में चूट दे सकती है लेकिन government सिर्व वैसे factory को tax में चूट देती है जो cooperative society के द्वारे रन किया जा रहा है लेकिन स्री रामा सुगर इंडरस्ट्री जो है वो cooperative society के द्वारे रन नहीं किया ज इसलिए उसे government tax में चूट नहीं देती है इस वजह से सी रामा सुगर इंडरस्ट्री जो है वो कोर्ट में government के इस discretionary power को challenge कर देते हैं तो इस case का issue यह है कि क्या government ने अपने discretionary power का misuse किया है सिफ वैसे factory को tax में चूट दे करके जो cooperative society के द्वारे रन के जाते हैं या नहीं तो आब आते हैं सुप्रिम कोड के ओपर depend करता है कि वो किस तरह के policy को adapt करती है और वो किसे tax में छूट देती है और किसे नहीं कोट आगे यह कहती है कि यह policy के subject matter पर करता है कि government ने किस class के factory को tax में छूट देने की बात कही है और किसे नहीं present case में अगर government ने cooperative society के द्वारा run किये जाने वाले factory को tax में छूट देने का अगर decision लिया है तो यह जो decision है वो पुरी